Hey everyone, welcome back to another video. So हमने लास्ट video में यहाँ तक शेडिंग कंप्लीट कर दी थी और यहाँ पे जैसे मैंने ऑरेंज कलर लास्ट video में आपको शेडिंग सिखाया था, वैसे ही यहाँ पे सेम हमें शेडिंग कर देनी है। ओके, और जिसने लास्ट video नहीं देखी वो जाके देख लीजिएगा, उसकी लिंक मैं आपको दे दूँगा। सो वहाँ से जाके आप देख सकते हो लास्ट video. ओके, और जो बिगिनर्स है चैनल पे उनको बता दूँ मैं कि ये ग्रे पेपर मैं यूज़ कर रहा हूँ स्केच का, ब्रुशरो का है और पेंसिल कलर भी मैं उसी की यूज़ कर रहा हूँ ब्रुशरो की। सो उसकी भी लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप जाके उसको परचेस कर सकते हो। यहाँ पे अब हम इस video में पूरा देखेंगे कि हार माला है वो कैसे कंप्लीट करनी है, शेडिंग कैसे करनी है। तो video में देखिए आप, मैं यहाँ पे जैसे जैसे छोटे छोटे स्ट्रोक लगा रहा हूँ वैसे वैसे आपको यहाँ पे फ्लावर्स को ड्रॉ करना है छोटे छोटे। सो यहाँ पे सेम लुक आ जाएगा हमारा रेफरेंस इमेज जैसा। ओके, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और लास्ट तक video देखना, वीडियो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके बताना कि आपको ये आर्ट कैसी लगी है मेरी। सो यहाँ पे फटाफट से मैं छोटे छोटे स्ट्रोक लगा देता हूँ फ्लावर्स के और यहाँ पे छोटे छोटे फ्लावर्स यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ। और आपको बता दूँ कि इस वाइट पेंसिल को आप आगे से जितना हो सके उतना शार्प रखिएगा, क्योंकि जितना पॉइंट आपका आगे से पतला होगा उतना यहाँ पे यूज़ करने में आपको आसानी रहेगी और शेडिंग काफ़ी अच्छे से आप कर पाओगे। ओके, सो यहाँ पे कुछ हार्ड नहीं है और आप ट्राई करते जाओ, आपका भी आर्ट ग्रो होगा श्योर। ओके, सो एक बार में नहीं होता हो तो दूसरी बार आप ट्राई कीजिएगा। इस रेफरेंस इमेज की लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। और इसकी आउटलाइन video चाहिए तो मुझे कमेंट करके प्लीज़ बताना और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए मुझे, और आपके सपोर्ट से मुझे मोटिवेशन मिल रहा है। सो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको आउटलाइन video चाहिए या नहीं। और आउटलाइन मैंने ग्रिड मेथड से ड्रॉ की थी। <coughs> सो यहाँ पे दूसरी साइड भी हमें सेम ही करना है फ्लावर्स। ग्रे पेपर का यूज़ इसलिए यहाँ पे अच्छा होता है क्योंकि जो वाइट कलर के यहाँ पे फ्लावर्स दिखाने होते हैं हमें स्मॉल स्मॉल, तो वो ग्रे पेपर पे काफ़ी अच्छा दिखता है। सो उसके लिए मैंने यहाँ पे ग्रे पेपर का यूज़ किया था। और आप चाहो तो वाइट कलर पेपर पे भी यूज़ कर सकते हो और यहाँ पे वाइट कलर की जगह आप रेड कलर का भी आसानी से यूज़ कर सकते हो। और नेक्स्ट video में हम देखने वाले हैं कि चीप पेंसिल आप कैमलिन या डॉम पेंसिल से कैसे यहाँ पे शेडिंग कर सकते हो, वो भी मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में दिखाऊंगा, जो कि न्यू सीरीज़ होगी हमारी। सो video को लास्ट तक देखना मत भूलेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। सो video में देखते जाइए और मेरे साथ ही आप भी प्रैक्टिस करते जाइए।
लास्ट video में मैंने आपको पूरा शेडिंग सिखाया था, फेस शेडिंग कैसे करना है आपको। और आपको कुछ क्वेरी या कुछ समझ में नहीं आता हो तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो या फिर कमेंट करके मुझे पूछ सकते हो आप। सो यहाँ पे येलो कलर का यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे येलो फ्लावर्स दिखाने हैं हमें दोनों साइड। सो उसके लिए यहाँ पे येलो कलर के शेड है मेरे पास तीन, उसका यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे डोम पेंसिल यूज़ कर रहे हो, सो आप यहाँ पे एक ही बार येलो का यूज़ कीजिएगा। यहाँ पे थोड़ा लाइट और डार्क कर रहा हूँ मैं, सो उसके लिए दो कलर का यूज़ कर रहा हूँ। काफ़ी अच्छा है आर्ट यहाँ पे हमारा हो चुका है। ओके सो यहाँ पे थोड़ा सा ब्राउन कलर का यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि जो फ्लावर्स है उसमें थोड़ी सी डिटेलिंग में दिखा सकूँ। सो यहाँ पे फ्लावर्स यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ डायरेक्ट ही। यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आसानी है, सब इजी है। सो आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो ऐसे भी, और आपको जो डायरेक्ट आता है तो डायरेक्ट भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो पेंसिल का। ओके सो दूसरी साइड भी हमें सेम ही फ्लावर्स ड्रॉ करने हैं। अभी थोड़े से पत्ते दिखाने हैं हमें फ्लावर्स के। सो ग्रीन कलर का यूज़ किया मैंने यहाँ पे, और दूसरी साइड भी यहाँ पे सेम ही प्रोसेस है। और जैसे जैसे हार माला है वैसे वैसे यहाँ पे पूरे यहाँ पे हार माला बना देनी है हमें। कमीशन वर्क के लिए भी आप मुझे Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हो। ओके सो यहाँ पे फटाफट से दूसरी साइड भी सेम ही फ्लावर ड्रॉ कर रहा हूँ। इमेज को ऑब्जर्वेशन करना मत भूलिएगा। आप जितना ऑब्जर्व करोगे उतना अच्छा यहाँ पे शेडिंग और आपका सब कुछ मैच होगा। सो इमेज को ऑब्जर्व कीजिए और उसके बाद यहाँ पे आप भी अपने हिसाब से कर सकते हो सब कुछ। ओके सो इमेज को ऑब्जर्व करना मत भूलिएगा। ऑब्जर्व कीजिए थोड़ी देर और फिर उस पर वर्क कीजिए। काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट भी देखने को मिलेगा और आपकी जो ऑब्जर्वेशन पावर है वो भी यहाँ पे इंक्रीज़ होगी।
ऑलमोस्ट यहाँ पे डन हो चुका है हमारा आर्ट। और लास्ट video नहीं देखी है तो लास्ट video देखना मत भूलिएगा, वहाँ से आपको काफ़ी सारा हेल्प मिलेगा कि कैसे यहाँ पे शेडिंग करनी है और सब। ओके, सो I hope आप सभी को ये video देख के समझ में आ ही गया होगा कि कैसे मैंने यहाँ पे शेडिंग की है और सब कुछ यहाँ पे ड्रॉ किया है। <coughs> ओके, सो बाकी सारे जो भी बिगिनर्स आर्टिस्ट है उनको ये video और चैनल शेयर करना मत भूलिएगा और आपको काफ़ी सारा आर्ट सीखने को मिलने वाला है। सो चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये आर्ट कैसी लगी है। ओके ओके सो ऑलमोस्ट यहाँ पे डन हो चुका है और काफ़ी अच्छा यहाँ पे हमारा आर्ट हुआ है। सो ऐसे ही फटाफट से यहाँ पे आपको छोटे-छोटे स्ट्रोक लगाने हैं और यहाँ पे फ्लावर्स छोटे-छोटे ड्रॉ करने हैं। बहुत ही सिंपल ही है, आप एक बार ट्राई करोगे आपको खुद को पता चल जाएगा। सो देख के आपको उतना आइडिया नहीं आएगा जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे और ट्राई नहीं करोगे तब तक आपको ये पता नहीं चलेगा। सो video को देखते जाइए और मेरे साथ ही आप भी ये ऐसा ही ट्राई कीजिए, ज़रूरी यहाँ पे आपको रिजल्ट मिलेगा। ओके, सो हमारा कुछ आर्ट ऐसे था और हो चुका है डन। सो मिलता है नेक्स्ट video में, तब तक के लिए take care, good bye. So मिलते हैं नेक्स्ट video में, सपोर्ट कीजिए मुझे। Thank you so much.